नमस्कार दोस्तों मैं डॉक्टर सुप्रवत्ता और आप सभी का फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत करता हूँ अपने इस यूटूब चैनल पे और आज इस वीडियो में एकदम सरल तरीके से मैं आपको ये समझाऊंगा कि मास्टर बेशन यानि हस्त मैथून का क्या-क्या साइड एफेक्ट्स होता है हमारा सरीर का उपर और उन साइड एफेक्ट्स का क्या-क्या बेस्ट होमेपतिक मेडिसिन्स भी है ये भी मैं आपको बताऊंगा तो बने रहे अंतक इस वीडियो के साथ पूरी जनकरी आपको मिलने वाला है तो दोस्तों ऐसे बहुत लोग है ऐसे बहुत डॉक्टर से बहुत हेल्थ कंसल्टेंट है जो ये कहते हैं कि हस्त मैथून का कोई साइड एफेक्ट्स नहीं होता है हमारा सरीर का पर हमारा लिंक का उपर और उन प्रॉब्लेम के लिए कौन-कौन सी बेस्ट होमेपतिक मेडिसिंस एवेलेवल है जिसे हम यूज करके हस्त मैथून का साइड एफेक्ट की रूप में जो हमें प्रॉब्लम्स डेबलब हुई है उससे हम निजात पा सके तो दोस्तों जो सब से बड़ा कंप्लेंट देखने को मिलता है हस्त मैथून की साइड एफेक्ट की रूप में वह है इरेक्टाइल डिसफंक्शन यानि लिंक में तनाव की कमी आ जाना आज तक मैंने इतने सारे केसेस को ठीक किया है इरेक्टाइल डिसफंक्शन जैसी प्रॉब्लम्स को उन आपका लाइफ में एक समय आएगा जहां आपको इरेक्टाइल डिसफंक्शन जैसी प्रॉब्लम देखना पड़ेगा दोस्तों दूसरा जो साइड एफेक्ट देखने को मिलता है हस्त मैथून का वह है प्रिमाचोर एफेक्ट जो हमें देखने को मिलता है वह हमारा लिंक क उपर हमारा लिंक का जो साइज है वो छोटा हो जाता है वो सिकूर जाता है क्यूंकि हमारे लिंक का अंधर ऐसी बहुत सारी नसे है हजारों नसे है जो कि कमजोर पढ़ जाते है एक स्वस्त मैथून करने का कारण से और वो नसे कमजोर पढ़ने का कारण से वहां पर पूल पास आउट करने के लिए थोड़ी से जोर लगाता है तो उस समय आटोमेटे के लिए वीर पाथ हो जाता है मुत्र मार्क से इसका मतलब ये भी है कि आपका वीर पतला हो चुका है और आपको सुक्राणू की मात्रा में कमी आ चुका है दोस्तों पांचवा जो साइड ए के बारे में दोस्तों चटा जो साइड एफेक्ट है वह है लॉस ओफ एनरजी दोस्तों हमारा बॉड़ी में एक अलग तरह की ठकावड रहती है बॉड़ी एकदम सुस्त रहता है ऐसा लगता है बॉड़ी में कोई जान ही नहीं है पेसेंट एक अच्छा-खासा नींद ले देगने को मिलती है तो दोस्तों यह कुछ प्रॉमिनेंट साइड एफेक्ट सस्तम अथुन का इसके इलावे हमें और भी बहुत सारी साइड एफेक्ट देगने को मिलते है जैसे कि पेसेंट की आँख की रॉसनी में कमी आ जाना हेर फॉल होना हेडेक होना या फिर आख के नीचे डार्क कलर की सरकल पड़ जाना या पेसेंट अपना उमर से बहुत ज़्यदा बुढ़ा दिगने लगता है तो दोस्तों अब मैं आपको यह बताना चाहूंगा कि यह जो जो साइड एफेक्ट मैंने आपको अभी बताए है इसके लिए ऐसी कौन-कौन सी होमेपतिक मेडिसिन्स है जो कि हम ले सकते है और उसे लेक कर हम इस प्रॉब्लम से निजात पा सकते है तो जो पहला साइड एफेक्ट है हस्त मैथुन का वह है इरेक्टाइल डिसफंक्शन और इरेक्टाइल डिसफंक्शन के लिए जो दो टॉप मेडिसिन माने जाती होमेपाथी में वो है agnes castres और ginsing agnes castres को अब 30 potency में लेकर आईए और ginsing को उसका mother tincter के form में आप लेकर आईए और agnes castres 30 का 2 bond सुभे, 2 bond 2 फेर और 2 bond साम को आप लीजिए और उसी के साथ ginsing mother tincter का 15-15 bond करके आप सुभे 2 फेर साम को लीजिए half cup या फिर एक cup normal water में मिला कर तो दोस्तों बात करते है अगला problem के बारे में जो है secret pattern यानि premature ejaculation जिसे हम लोग कहते है तो secret pattern के लिए जो दो top medicine है homoepathy में वो है titanium metallicum 30 और selenium 30 दोनों ही medicine का 2-2 bond आप सुभे 2 फेर और साम को लीजिए और 10 minute का gap देकर आप लीजिए दोस्तों बात करते है अगला point के बारे में वो है link की size छोटी हो जाना या फिर link की size में सिकूडा ना जाना तो इस problem के लिए जो दो top medicine है homoepathy में वो है staphis agriya 30 और nuflutia mother tincture staphis agriya 30 का 2 bond सुभे 2 bond 2 फेर को 2 bond साम को लीजिए और nuflutia का 15-15 बूंद अब लीजिए सुभे 2 फेर साम लीजिए half cup या फिर 1 cup नॉर्मल वाटर में मिला कर दोस्तों अगला के side effect हस्त में थून का वो स्परमेटोरिया यानि धात और धात के लिए जो दो top medicine है वो है acid force mother tincture और selenium 30 acid force mother tincture का 15-15 बूंद लीजिए सुभे 2 फेर साम लीजिए और half cup या फिर 1 cup नॉर्मल वाटर में मिला कर लीजिए और selenium 30 का 2 बूंद सुभे 2 बूंद दो फेर 2 बूंद साम को लीजिए आगे बात करते हैं अगला side effect के बारे में दोस्तों अगला जो side effect है वो है body में कमजोरी यानि weakness तो कमजोरी के लिए weakness के लिए आप China mother tincture के इस्तमाल कर सकते है China mother tincture 15-15 बूंद अब लीजिए सुभे 2 फेर साम लीजिए और half cup या फिर 1 cup नॉर्मल वाटर में मिला कर लीजिए दोस्तों अगला जो side effect है हस्तमाथून का वह है भूलने की अगर आपको भूलने की बहुत जड़ा सिकायत हो रही है तो भूलने वाली प्रॉब्लेम के लिए आप कैलाइडियम 30 और एविनस हैटाइवे मदर टिंचर लेकर आईए साम लीजिए दो दो बूंद करके लीजिए तो दोस्तों जो लोग कहते हैं कि हस्तमाथून का कोई side effect नहीं है तो आप बिलकुल उनका बात ना मानिए overhand practice का 101% side effect होता है जो बंदा हस्तमाथून नहीं करता है वो आपसे कितना स्वस्थ है आप उनको देखिए इस बात का अंदाजा आप उनसे ही लगा सकते है और आपका अंदर हस्तमाथून करने के कारण से क्या-क्या problems क्या-क्या समस्या develop हुई है इस बात को भी आप analyze कर सकते है मैं यह नहीं कहूंगा कि हस्तमाथून करना पूरी तरह गलत है हस्तमाथून करना भी चाहिए लेकिन उसे एक सिमित मात्रा में करना चाहिए उसे आप महना में एक या दो बार करिए उसका उपर एक संतुलितब रखिए एक कंट्रोल रखिए उसका उपर और एक बात में बोलना भूल गया था उसको सही तरीके से करिए गलत तरीके से ना करिया आप, बहुत लोग hand practice wrong way में करते है, जिसके कारण उनका glance hyper sensitive हो जाते है, हस्तमय थुन का सही तरीका क्या है, इसका उपर हमारा चैनल का उपर वीडियो बहुत जल्द आने वाला है, तो उसे भी आप देख लीजिएगा, और अगर आपको हस्तमय थुन की आदत छुलाना है, तो इसका उपर भी हमारा यूटूब में वीडियो अपलोड़ेड है, आप उसे भी देख सकते हैं, मैं उसका link description box में डाल दूंगा, तो दोस्तो इस वीडियो में हमने ये देखा कि हस्तमय थुन की क्या-क्या side effects होती है, और उसके लिए कौन-कौन सी होमोपतिक मेडिसिन बेस्ट रहती है, जिसे हम लेकर उन प्रॉबलम से निजात पा सकते हैं, तो दोस्तो मैं इस वीडियो को ही पेरिंट करता हूँ, so thank you very much and have a good day.